Hello friends, welcome to our YouTube channel Thai BL series hard love mission में आपका स्वागत है। एपिसोड के स्टार्टिंग में पुटर को दिखाया जाता है जो कि योशी के पसीने को पोंछ रहा होता है। तो योशी उसे कहता है कि तुम्हें ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं खुद से कर सकता हूँ। तो पुटर उससे कहता है कि कोई बात नहीं, मैं ये खुद से कर लूँगा। एक्चुअली मुझे तुम्हारा ध्यान रखना चाहिए क्योंकि तुम्हें ये चोट मेरी वजह से मिली है और इसी वजह से तुम बीमार हो। तो यहाँ पे योशी जो होता है वो पुटर से कहता है कि तुम एक स्टार हो और तुम अपने यंग मैनेजर के साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, ये कोई स्टार जैसा या सेलिब्रिटी जैसा नहीं लगता। योशी की ऐसी बात सुनकर पुटर उससे कहता है कि मैं एक नॉर्मल इंसान हूँ, तो मैं ये क्यों नहीं कर सकता। तो यहाँ पे योशी जो तो पुटर से कहता है कि ये सब मैं नहीं जानता, एक्चुअली ये एक मैनेजर की ड्यूटी होती है किसी सेलिब्रिटी का ध्यान रखने की, कोई सेलिब्रिटी ऐसा नहीं कर सकता। तो यहाँ पे पुटर कहता है कि तुम्हें इस तरह की खबरें कहाँ मिल जाती हैं कि एक सेलिब्रिटी इस तरह का कुछ कर नहीं सकता, और या फिर शायद एक्टर बनने से पहले से लेकर अब तक मैंने बहुत सारी परिस्थितियों को झेला है। तो यहाँ पे योशी कहता है कि तुम किन बुरी परिस्थितियों के बारे में बात कर रहे हो। तो यहाँ पे पुटर कहता है कि एग्जाम्पल के लिए मुझे सौ से भी ज़्यादा बार कास्टिंग करनी पड़ती थी किसी शो को करने से पहले। तो ये सुनकर योशी कहता है कि हाँ ये तो सच में बहुत ज़्यादा है। तो पुटर उससे कहता है कि हाँ तुम्हारी बात सही है, मैंने बहुत समय से अपने सपनों को फॉलो करा और फिर तब जाके मुझे कहीं पे जॉब मिली। तो यहाँ पर योशी पुटर से कहता है कि तुम्हें इस तरह का पेशेंस कहाँ से मिला, अगर तुम्हारी जगह मैं होता तो मैं दस बार से ज़्यादा कभी भी ट्राई नहीं करता। तो यहाँ पे पुटर कहता है कि मुझे इस चीज़ का मुझ पर खुद भी बहुत ज़्यादा डाउट रहा है कि मैं एक्चुअली इतना ज़्यादा हार्ड वर्क क्यों करता था, शायद इसलिए क्योंकि मैं खुद से एक एक्टर बनना चाहता था। तो यहाँ पे योशी कहता है कि और देखो आज तुम इतने ज़्यादा सक्सेस हो, ये काफ़ी अच्छी बात है। तो यहाँ पे पुटर कहता है कि एक्चुअली मैंने भी गिव अप करने का डिसीज़न लिया था, लेकिन मैंने सोचा कि मैं लास्ट कास्टिंग को भी एक बार ट्राई करूँ, और यदि मैंने उस दिन क्विट कर दिया होता तो आज मुझे जॉब न मिलती, लेकिन मुझे उस दिन जॉब मिल गई, जैसे कि ये कोई चमत्कार हुआ हो। तो यहाँ पे योशी जो था पुटर से कहता है कि काफ़ी अच्छी बात है कि तुमने उस दिन कास्टिंग करने के बारे में सोचा, अगर तुम उस दिन ऐसा नहीं करते तो आज तुम सेलिब्रिटी नहीं होते। तो यहाँ पे पुटर कहता है कि एक्चुअली वो उस दिन मैं बहुत ज़्यादा अनलकी था, लेकिन वहाँ पे कुछ लोग थे जिन्होंने मुझे सपोर्ट करा और मुझसे कहा कि मैं एक बार और ट्राई करूँ। खैर ये सब छोड़ो, अब मैं तुम्हारी बॉडी को क्लीन करने जा रहा हूँ, तो इसलिए तुम अपने कपड़े उतार दो। ये बात सुनकर योशी बहुत ज़्यादा शॉक हो जाता है और कहता है क्या? कहता है कि तुमको ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं खुद से अपने आप को साफ़ कर सकता हूँ, अब तुम जाओ और जाके आराम करो, और अब मैं काफ़ी अच्छा फील कर रहा हूँ। तो जो पुटर होता है वो योशी के बॉडी के टेम्परेचर को टच करता है, मतलब चेक करता है और उससे कहता है कि हाँ अब तुम्हारा शरीर उतना ज़्यादा गर्म नहीं है, मुझे लगता है कि अब मुझे जाके आराम करना चाहिए। तो यहाँ पे योशी जो होता है वो पुटर से कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें यहाँ बेड पे सो जाना चाहिए और मैं जाके वहाँ पे नीचे सोफ़ा पे सो जाऊँगा। तो यहाँ पे पुटर योशी से कहता है कि लेकिन हमने इस बारे में पहले से बात कर रखी है ना कि मैं यहाँ पे सो जाऊँगा। तो यहाँ पे योशी जो होता है वो पुटर से कहता है कि एक्चुअली मुझे बहुत ज़्यादा अनसेटिस्फैक्शन फील हो रहा है और मैं नहीं सो पाऊँगा अगर तुम जो है मुझे यहाँ पे सोने दोगी तो। तो ये सुनकर पुटर कहता है ठीक है अगर तुम यही चाहते हो तो। तो वो जाके बेड पे सोने के लिए मतलब चला जाता है। तो योशी वहाँ से उठ के जाने लगता है। तो पुटर उसका हाथ जो होता है वो पकड़ लेता है, उससे कहता है तुम कहाँ जा रहे हो, और उससे कहता है कि हम दोनों साथ में बेड पे सोएंगे और कोई भी सोफा पे सोने नहीं जा रहा है, चलो अब सो जाओ। यहाँ पे योशी इसकी बात नहीं मानता और कहता है कि अच्छी बात नहीं है, मैं वहाँ नीचे जाके सोफा पे सो जाऊँगा और जाने वाला होता है। तभी यहाँ पे पुटर फिर से उसको पकड़ लेता है और कहता है क्यों, क्या हम यहाँ पे साथ में नहीं सो सकते और या फिर तुम इससे कुछ और ज़्यादा चाहते हो? ये सुनकर योशी जो था पुटर से कहता है कि तुम पागल हो रहे हो, एक्चुअली नींद के समय मैं इधर उधर होता रहता हूँ, मतलब ठीक से नहीं सो पाता, तो मुझे इस बात का डर है कि मैं तुमको परेशान न कर दूँ। तो यहाँ पे पुटर उससे कहता है कि अगर तुम इससे ज़्यादा और कुछ नहीं चाहते तो तुम यहाँ पे साथ में मतलब मेरे बेड पे सो जाओ, और अगर तुम इंटरव्यू लेना चाहते हो मेरा तो तुम सो जाओ, अब मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही है तो फिर चलो सो जाते हैं। अब बेचारे योशी के पास कोई ऑप्शन तो बचता नहीं है क्योंकि उसको इंटरव्यू तो लेना ही है और इसीलिए वो पुटर के साथ सो जाता है। फिर नेक्स्ट सीन हमें सेट का दिखाया जाता है जहाँ पे पुटर और विवी दोनों लोगों का मेकअप और टचअप हो रहा होता है। तभी वहाँ पे डायरेक्टर जॉय आते हैं और इन लोगों से कहते हैं कि आज की एक्टिविटी में तुम लोग बीच पे दौड़ोगे, वॉलीबॉल खेलोगे और उसके बाद फिर एटीवी को ड्राइव करोगे। एक्चुअली ये थोड़ा सा थकाऊ है लेकिन फिर भी तुम लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है। फिर हमें नेक्स्ट सीन दिखाया जाता है फ़ोटो शूट का, जहाँ पे पुटर और विवी का फ़ोटो शूट हो रहा होता है दौड़ते हुए। उसके बाद फिर इन लोगों का फ़ोटो शूट होता है वॉलीबॉल जब ये लोग खेल रहे होते हैं, और इन लोगों की तीसरी शूटिंग शाम को होने वाली होती है एक्चुअली एटीवी वाली, और उससे पहले इन दोनों को ब्रेक दिया जाता है थोड़ा सा आराम करने के लिए। तो पुटर यहाँ पे मतलब बेंच पे आके बैठता है और बहुत ज़्यादा हॉट हॉट फील कर रहा होता है क्योंकि बहुत गर्मी का मौसम होता है, उसको पसीना आ रहे होते हैं। तो वो अपनी हैंके से अपने शरीर को पोंछने वाला होता है और तभी रुक जाता है। तभी वहाँ पे योशी आता है ग्लास मतलब पानी लेकर उसके लिए। तो यहाँ पे पुटर जो होता है योशी से कहता है योशी एक्चुअली मुझे एक कॉम्प्रेस की ज़रूरत है क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो यहाँ पे योशी से कहता है ठीक है तुम यहीं पे बैठो, मैं तुम्हारे लिए लेकर आता हूँ। तो यहाँ पे योशी जाता है उसके लिए वो कैंपस ला के देता है और उससे कहता है कि ये लो और अपने आप को पोंछो। तो यहाँ पे पुटर उससे कहता है कि एक्चुअली मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ, तो क्या प्लीज़ तुम मेरे लिए इसे साफ़ कर सकते हो, मतलब मेरे पसीना पोंछ सकते हो। तो यहाँ पे योशी इस चीज़ से मना करता है और कहता है कि नहीं, तुम खुद से अपने आप को इस चीज़ से साफ़ कर लो। तो यहाँ पे पुटर से कहता है कि प्लीज़ मेरे लिए इसे साफ़ कर दो, प्लीज़ प्लीज़, यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी है और जब गर्मी होती है तो मेरा दिमाग काम नहीं करता, मैं चीज़ों को ठीक से याद नहीं रख पाता, और अगर इस समय में कोई मेरा इंटरव्यू ले और मुझसे सवाल पूछे तो मुझे नहीं लगता कि मैं उसके सवालों का जवाब दे पाऊँगा, और मुझे ऐसा लगता है कि कोई अपनी जॉब को खोने वाला है। क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता? लेकिन ये सारी चीज़ें तुम पे डिपेंड करती हैं कि तुम क्या करते हो, तुम इस चीज़ को साफ़ करते हो या नहीं। तो फाइनली यहाँ पे योशी के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता, तो वो पुटर के पसीने को पोंछने लगता है, उसके फेस के पसीने को ज़्यादातर पोंछ रहा होता है। तो यहाँ पे पुटर योशी के हैंड्स को पकड़ता है और अपनी बॉडी को साफ़ करते हुए बताता है, कहता है कि इस तरह से मेरी पूरी बॉडी को साफ़ करो, तुमसे मेरे चेहरे के पसीने को पोंछ रहे हो, इस तरह से करोगे तो मेरे चेहरे पे स्क्रैचेस आ जाएंगे। और फिर यहाँ पे वो योशी से पूछता है कि अब तुम्हारा घाव कैसा है, क्या तुमको अभी भी दर्द हो रहा है, क्या तुम्हारा घाव भर गया? तो यहाँ पे योशी से कहता है कि अब ये और ज़्यादा दर्द नहीं करता, ये लगभग पूरी तरह से ठीक हो चुका है, ये उतना भी ज़्यादा बड़ा घाव नहीं था। तो यहाँ पे पुटर कहता है कि मैं इस बात से बहुत ज़्यादा डर गया था कि तुमको मेरी वजह से बहुत गहरी चोट लगी होगी, और मुझे उस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा माफ़ कर देना। तभी यहाँ पे स्पॉट बॉय आता है, पुटर से कहता है कि तुमको जॉय ने बुलाया है नेक्स्ट सेट के लिए। तो यहाँ पे पुटर चला जाता है और तभी यहाँ पे एम्प्रे आ जाते हैं जो योशी को टीज करते हुए बोलती है कि सब कुछ कैसा चल रहा है। तो यहाँ पे योशी उससे कहता है एम्प्रे तुम किस बारे में बात कर रही हो और तुम मुझे ये बताओ कि तुम कब आई। तो यहाँ पे एम्परर योशी से कहती है कि जब तुम दोनों ने बात करना शुरू करा मैं उसके पहले से यहाँ पे आ गई थी। और वो योशी से पूछती है कि तुम मुझे बताओ कि कल रात क्या हुआ। तो यहाँ पे योशी कहता है क्या हम लोग सिर्फ सो गए थे, क्यों तुम बहुत ज़्यादा सोचती हो। तो यहाँ पे एम्परर कहती है नहीं मैंने कुछ ज़्यादा नहीं सोचा, मैंने बस तुम लोगों को बात करते हुए सुना, कल रात को ज़रूर कुछ अच्छा तो हुआ होगा। अब तुम मुझे ये बताओ कि पुटर कहाँ पे सोया था। तो यहाँ पे योशी कहता है बेड पर। तो यहाँ पे एम्परर पूछती है कि और तुम कहाँ पे सोए थे। तो योशी कहता है बेड पे। तो एम्परर कहती है देखो यही मैंने यही कहा था ना। तो यहाँ पे योशी से कहता है कि हम लोग सिर्फ सोए थे, हम लोगों ने कुछ किया नहीं था। तो यहाँ पे एम्परर योशी से कहती है सिर्फ सोए थे और अभी अभी जो तुम उसकी पूरी बॉडी को इस तरह से रब कर रहे थे उसका क्या, और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुम ऐसे कैसे कर सकते हो, तुम उसके साथ कैसे सोने जा सकते हो। तो यहाँ पे योशी एम्परर से कहता है कि एक्चुअली मैं गया नहीं था, वो मुझे उठा के लेके गया था। तो ये सुनकर एम्परर शॉक हो जाती है और कहती है क्या तुम्हें उठा के लेके गया था, वो भी सोने के लिए, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि कुछ हुआ ना हो। तो यहाँ पे योशी एम्परर से कहता है कि मेरी बात का विश्वास करो, हम लोग सिर्फ सोए थे और कुछ नहीं हुआ। तब यहाँ पे एम्परर जो होते हैं थोड़ा सीरियस होकर योशी से कहते हैं योशी अपने राइट में देखो, उस लड़के को देखो जो कोकोनट पेड़ के नीचे खड़ा हुआ है ब्लैक कपड़े पहन के। तो यहाँ पे योशी कहता है कि हाँ मैंने देखा, क्यों क्या बात है। तो यहाँ पे एम्परर से कहती है कि एक्चुअली मैंने इस चीज़ को नोटिस करा है कि वो हम लोगों को सीक्रेटली तरीके से फॉलो कर रहा है जब से ये शूटिंग स्टार्ट हुई है। उसके हाथ में हमेशा फ़ोन होता है और वो हमेशा विवी और पुट्टर के साथ की पिक्चर्स को क्लिक करता रहता है। तो यहाँ पे योशी जो है एम्परर से कहता है कि हो सकता है वो कोई पत्रकार हो और उसे सेलिब्रिटीज़ की पिक्चर्स क्लिक करना पसंद हो। तो यहाँ पे एम्परर कहती है कि हो सकता है वो फ़ैन हो, लेकिन अगर उसने आज भी हमें फॉलो करा तो मैं खुद उससे जाके पूछूंगी इस बारे में। तो यहाँ पे योशी एम्परर से कहता है कि ठीक है तुम उस पर नज़र रखो, मुझे पुटर की देखभाल करने जाना है, और वो वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें लीप को दिखाया जाता है जो कि उस बंदे के पास जाती है और उससे पूछती है कि बताओ सब कुछ काम कैसा चल रहा है। तो यहाँ पर लड़का कहता है देखो सारी की सारी नॉर्मल पिक्चर्स हैं, कोई भी एविडेंस हमारे पास नहीं है जिससे हम पुटर को गलत साबित कर सकें। तो यहाँ पे लिप कहती है कि लास्ट नाइट पुटर एग्री हो गया था विवी के साथ उसके रूम में जाने के लिए, लेकिन तभी पुटर के मैनेजर की जो फ्रेंड है वो वहाँ पे आ गई और हमसे पहले वो पुटर को अपने साथ लेके चली गई, नहीं तो हमारा प्लान कल ही सक्सेस हो जाता। तभी यहाँ पे लड़का कहता है खैर ये सब उतना भी ज़्यादा अच्छा नहीं होता जितना कि इस बार है। इस चीज़ के होने के बाद पुटर कभी भी शूटिंग करने के काबिल नहीं रहेगा। ये चीज़ सुनकर लिप थोड़ा सा शॉक हो जाती है और उससे पूछती है कि अब तुम क्या करने जा रहे हो। तो यहाँ पे ये लड़का कहता है कि लास्ट नाइट मैं ए टी वी के सेट पे गया था और मैंने ए टी वी की ब्रेक्स को काट दिया है। ये सुनकर लिप बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और उससे कहती है कि मैं तुमसे कहा था ना कुछ भी ऐसा मत करना जो बहुत ज़्यादा बुरा हो जाए, क्या होगा अगर पुटर को कुछ हो गया तो।
तो यहाँ पे लड़का कहता है कितना भी ज़्यादा कुछ नहीं होगा, ये लोग बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं चलाते हैं एटीवी को, और हो ज़्यादा से ज़्यादा अगर कुछ होगा तो उसके हाथ टूट जाएंगे, पैर टूट जाएंगे, वो मरेगा नहीं। तो यहाँ पे लिप उससे पूछती है कि तुम ब्रेक्स को काटने कब गए थे, क्या तुम्हें किसी ने ये चीज़ करते हुए देखा? तो यहाँ पे लड़का कहता है कि मैंने वहाँ पे हर एक जगह चेक करी थी और मैंने सीसीटीवी कैमरे को भी अच्छे से चेक करा था, तुम रिलैक्स हो जाओ, तुम परेशान मत हो। तो यहाँ पे लिप उससे कहती है कि मैंने तुमसे कहा था ना ऐसा कुछ भी मत करना जो बहुत ज़्यादा हार्श हो जाए, और मैं पहले जाके सब चीज़ों को चेक करूँगी क्योंकि मैं तुम्हारे साथ जेल नहीं जाना चाहती। सो फ्रेंड्स, इसका नेक्स्ट पार्ट बहुत ज़्यादा ऑसम होने वाला है। देखते हैं कि पुटर के साथ क्या होता है, क्या योशी उसे बचा पाता है या नहीं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बने रहिए हमारे साथ। आप हमें कमेंट करना मत भूल लेना, मैं सभी लोगों के कमेंट्स को पढ़ता हूँ और सभी लोगों को रिप्लाई देता हूँ।